इस्राइली सेना लेबनान पर जमीनी हमला करने की तैयारी कर रही है वहीं दूसरी तरफ हिजबुल्ला के अंदर आत्म विश्वास तो है ही साथ ही उसके मन में कहीं न कहीं एक डर भी है कि अगर इस्राइली फॉज लेबनान में घुस्ती है तो आखिर क्या होगा आपको बता दे कि इससे पहले साल 2006 में इस्राइली सेना ने लेबनान पर हमला किया था उस वक्त लेबनान में भारी तबाही मची थी लेकिन उस वक्त का हिजबुल्ला और आज का हिजबुल्ला दोनों में जमीन आस्मान का फर्क है इसमें कोई शक नहीं है कि इरान के हथिया के दम पर हिजगुला की ताकत में बेतहाशा इजाफा हुआ है और अब यही वज़ा है कि वो आए दिन इस्राइल पर नए ने रॉकेट और मिसाइल बरसा रहा है वहीं दूसरी तरफ कई लोग ये भी कह रहे हैं कि लेबनान में घुसना आईडियाफ के लिए बहुत बड़ी भूल होगी खुद इस्राइली मीडिया भी अब इस बात को कह रही है दरसल इस्राइली मीडिया हाउस यदियो तहरुनौत का कहना है कि हिजबुला ने पिछले हफते तेलवीव में मोसाद के हेटपाटर पर कादरवन बैलिस्टिक मिसाइल दागी थी जिसकी उमीद आईडियाफ को भी नहीं थी और इस्राइल के लिए ये एक इतिहासिक हमला था क्योंकि 2006 के युद्ध के दौरान हिजबुला के जनरल सेक्रेटरी हसन नसरल्ला ने हाइफा और उससे दूर तक हमला करने का बादा किया था और आज हिजबुला तेलवीव से भी भीतर इस्राइल में हमला कर सकता है इस्राइली न्यूस का कहना है कि हिजबुला को पेजर और वाकी टॉकी धमाकों से बहुत बड़ा ज़टका लगा लेकिन उसके बावजूद उसने इस्राइल को नुकसान पहुचाने की ताकत खोई नहीं हिजबुला ने अभी तक अपनी 10% ताकत का इस्तमाल भी नहीं किया है वही आईडियफ के प्रवक्ता ने अपने हालिया बयान में इस बात को माना है कि हिजबुला के पास अभी भी अलग-अलग तरह की ताकत बची हुई है आईडियफ के प्रवक्ता डैनियल हागेरी ने अपने बयान में कहा था हमारा काम है उन में से हर एक का ध्यान रखना लेकिन सबसे पहले हम उसकी रणनीतिक ताकत पे रध्यान के इंद्रित कर रहे हैं जो इस्राइलियों के लिए बड़ा खत्रा पैदा कर सकती है आपको बता दे कि हिजबुला की इस ताकत के बावजूद इस्राइली सेना लगातार उत्री बॉर्डर के करीब बढ़ रही है हाला कि न्यूस एजनसी यदियोत एहरोनौत का कहना है कि अगर इस्राइली सेना लेबनान पर जमीन हमला करती है तो उसके लिए ये एक मौत का जाल सावित होगा जिसे हिजबुला ने आईडियाफ के लिए बिछाया है आपको बता दे कि इस्राइली न्यूस एजनसी ने ये रिपोर्ट उस वक्त चापी है जब आईडियाफ ने अपने दो रेजर ब्रिगेट को उत्री बॉर्डर पर ऑपरेशनल मिशन के लिए बुलाया है उनका कहना है कि अगर इस्राइल ऐसा करता है तो ये 1982 और 2006 की गलती को दोराना होगा और इस्राइली न्यूस एजनसी का कहना है कि इस्राइल हिजबुला के बीच इस तरह के हालात बन रहे है 2006 में भी इसराइल और हिजबुला के बीच कुछ इसी तरह के हालात बने थे और फिर दोनों के बीच युद्ध शुरू हो गया था और उस वक्त इसराइल को लगता था कि वो अपनी हवाई ताकत के बल पर हिजबुला को हरा देगा लेकिन युद्ध में उसे कुछ हासिल नहीं हुआ